आज मैं आपके साथ चाट और कचौड़ियों के साथ खाई जाने वाली आलू की ऐसी कमाल की रेसिपी लेके आई हूँ। ये सब्ज़ी बनाने में इतनी आसान है और खाने में इतनी ज़्यादा टेस्टी है। अगर आप चाट फुल्की नहीं भी बना रहे हैं, घर में आप पूड़ी के साथ, कचौड़ियों के साथ इस सब्ज़ी को सर्व करेंगे तो सबको बहुत मज़ा आएगा। सबसे पहले इसका एक मसाला बनाएँगे। तो यहाँ पे मैंने हरी वाली मिर्च ली है, लाल वाली मिर्च ली है, ये सूखी वाली मिर्च है और ये बहुत कम तीखी वाली मिर्च है। कलर इससे अच्छा आता है। इसके साथ मैंने एक टुकड़ा अदरक लिया है और ये अदरक जो था बड़ा साइज़ का था तो मैंने इसको वन बाय टू कर दिया था। अब ये जो हरी मिर्च है ये एकदम बड़े साइज़ की बिल्कुल भी तीखी नहीं है, ये मैं इसमें डाल रही हूँ। मैं इस सब्ज़ी को बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाऊँगी, अगर आप तीखा पसंद करते हैं तो ये जो मैंने मिर्चियाँ ली हैं आप इसमें तीखी वाली ले सकते हैं। इसके साथ मैंने इसमें धनिया डाल दी और कड़ी पत्ता ले लिया। कड़ी पत्ता, ये सारी चीज़ें मैंने अच्छी तरीके से धो ली थी, अब इसमें डाल दूँगी। अगर आप चाहें तो इसमें पुदीना के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब मैंने इसमें पानी डाला, लगभग आधी कटोरी जितना मैं इसमें पानी ऐड करूँगी और इसके बाद इसको पीसेंगे। इसको एकदम दरदरा सा पीसना है, बिल्कुल फाइन पेस्ट इसका नहीं बनाना है, जैसे सिलबट्टे में पीसते हैं ना उस टाइप का इसको पीसना है। तो ये देखिए ये इस तरीके से पीस के एकदम रेडी हो गया है। अब मैं इसमें कुछ सूखी चीज़ें ऐड करती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ड्राई जिंजर पाउडर लिया है, इसको सोट भी बोलते हैं। इसके साथ मैं इसमें काला नमक ऐड कर रही हूँ। एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने इसमें काला नमक डाला, आधा चम्मच मैंने इसमें सोट डाल दी और एक चम्मच जितना मैंने इसमें अमचूर डाल दिया। इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर दें। अगर आप चाहें तो जब आप ये पीस रहे थे उसी टाइम पे इसको मिक्स कर सकते हैं, मिला सकते हैं। अब एक बड़े से पतीले में मैंने सरसों का तेल डाला है और तेल जब अच्छे से गर्म हो गया तो मैंने इसमें कूटा हुआ धना, धना के जो बीज होते हैं वो, और ज़ीरा था भुना हुआ वो डाला और इसके साथ ये पंच फोरम मसाले डाले हैं। इसमें दालचीनी है, सौंफ है, लौंग है और सूखी वाली जो धनिया होती है वो है, ऐसे करके पाँच है, हरी इलायची है और बड़ी वाली इलायची है। ये सारे मसाले जो हैं ये पैकेट आता है तो उसमें से मैंने एक बड़ा चम्मच ले लिया था और इन सब के साथ मैं इसमें तेज़ पत्ता डाल रही हूँ। इस पत्ते को इस तरीके से तोड़ लेंगे और ये मसालों का और इन सब चीज़ों का इस सब्ज़ी में इतना अल्टीमेट टेस्ट आता है, बिल्कुल अलग जो आप नॉर्मल घर में सब्ज़ी बनाते हैं ना उससे बिल्कुल अलग ही सब्ज़ी बनेगी। अब जो मसाला हमने पीसा था वो इसमें डाल देंगे और ये डालने के बाद इसको बहुत अच्छी तरीके से हमको भूनना है। पूरी सब्ज़ी लो टू मीडियम फ्लेम में बनेगी, एकदम हाई फ्लेम में मैं इसको नहीं बना रही हूँ। ना इसमें प्याज जाएगा ना लहसुन जाएगा, फिर भी ये इतनी ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बन के रेडी होती है। देखिए मसाला अच्छे तरीके से भुनने लगा है तो इस टाइम पे मैं इसमें थोड़ी सी कसूरी मेथी ऐड करूँगी। कसूरी मेथी का इसमें बहुत अच्छा रोल है तो मैं थोड़ी सी ज़्यादा ही डालूँगी और इससे सच में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब हिलाते हुए मैं इसको भूनती जा रही हूँ और साइड साइड से इसका तेल निकलना स्टार्ट हो गया है। इस टाइम पे मैं इसमें हींग ऐड कर रही हूँ। हींग मैंने इसमें आधा चम्मच जितनी डाली है और अगर आप हींग कम खाते हैं तो कम डालें। इसके साथ मैंने नमक डाला। हमने पहले काला नमक डाला है तो थोड़ा सा देख के डालेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अभी अच्छी तरीके से मिक्स कर देती हूँ। एक दो मिनट मुझे लग रहा है कि इसको थोड़ा सा और भूनना है। जब इसका तेल और अच्छी तरीके से रिड्यूस हो जाएगा, तब तक मैं इसको भून लेती हूँ। पूरी सब्ज़ी बनाने में पाँच से छः मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगता। थोड़े से लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, ये सिर्फ़ कलर के लिए है, क्योंकि ये जो मसाला है ना, ये थोड़ा ब्लैक ब्लैक ही बनता है। तो थोड़ा सा इसमें कलर देने के लिए मैंने इसमें लाल मिर्च डाल दी। और आपको लग रहा होगा मैं इतनी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ, पर ये सारी जो मिर्च है ना, ये सिर्फ़ दिखने की है, कलर के लिए। टेस्ट बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल तीखी नहीं बनी थी ये सब्ज़ी। तो इसको इसी तरीके से एक दो मिनट और भून लेती हूँ, जितने अच्छे से मसाला भुनेगा, सब्ज़ी का टेस्ट उतना अच्छा आएगा। तो ये देखिए, इसमें सारा जो तेल है वो पूरा का पूरा छोड़ दिया है और ये एकदम बढ़िया से भुन गया है, बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है। तो अब मैंने इसमें गरम किया हुआ पानी डाला है, ठंडा पानी इसमें मत डालें, एक ग्लास जितना मैंने इसमें पानी डाला और पानी डाल के इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और पानी में बॉयल आने का वेट करेंगे। अब आप जो गैस की फ्लेम है उसको तेज़ कर दें और इसका ढक्कन लगा दें। इसमें एक बॉयल आएगा, उसके बाद मैं इसमें आलू ऐड करूँगी। मैंने छः से सात मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके और उसके बाद उसको हाथों से फोड़ के रखा हुआ है। अब मैं उसमें वो आलू ऐड करूँगी। आप जितनी क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं उतना आप ले लें। मैंने जितनी सब्ज़ी बनाई है ये पाँच से छः लोगों के लिए सफिशेंट है। थोड़ा सा मैंने इसमें नींबू सट डाला है, इसे नींबू का फूल भी बोलते हैं, सेट्रिक एसिड भी बोलते हैं। ये खटास के लिए चाट वाले हमेशा यूज़ करते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो कोई बात नहीं, अमचूर तो हमने डाला ही है, उसी से काम हो जाएगा। अब ये आलू मैंने इसमें डाल दिए और ये डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से मिक्स करके इसका ढक्कन लगा देंगे और इसको बहुत अच्छी तरीके से बॉयल होने देंगे। और जो चाट वाले होते हैं ना, वो इसलिए डालते हैं कि जो उसकी अल्टीमेट से खटास आती है सब्ज़ी में, कचौड़ियों के साथ, चाट के साथ, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अब ये बॉयल आ गया है तो चम्मच से थोड़े से आलू मैं यहीं पे फोड़ लूँगी। ऐसा करने से जो ग्रेवी होती है वो और ज़्यादा टेस्टी हो जाती है। आप इस रेसिपी को जब भी ट्राई करेंगे आपको तारीफ़ें मिलनी तो बिल्कुल तय है, सबको बहुत पसंद आएगी। ऊपर से थोड़ी सी मैं इसमें हरी धनिया ऐड कर दूँगी और सारा जो ऑयल था वो पूरा का पूरा साइड से निकल आया है। टमाटर भी नहीं डाला, प्याज भी नहीं डाली, लहसुन भी नहीं डाला, लेकिन ये सब्ज़ी इतनी ज़्यादा टेस्टी है। इस सब्ज़ी को अगर आप पूड़ियों से खाएँगे, कचौड़ियों से खाएँगे तो इसका बेस्ट टेस्ट निकल के आएगा। इसे आलू का झोल भी बोलते हैं। हर जगह पे इसका अलग अलग नाम होता है। चाट वाले आलू भी बोलते हैं, ग्रेवी वाले आलू भी बोलते हैं। तो बस ये रेसिपी बन के तैयार है, इसको ज़रूर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.